Hello friends, welcome to Aj Ayurveda. मैं हूं डॉक्टर अजय कुमार। आज मैं बात करूंगा बीपी हाई और लो की समस्या को ख़त्म करने का एक आसान सा आयुर्वेदिक और एक घरेलू तंत्र आपको बताऊंगा। अगर आप इन दोनों में से कोई एक भी कर लेते हैं तो आपकी या आपके घर में या पड़ोस में कोई भी परेशान है बीपी हाई और लो की समस्या से, तो अगर हाई होता है थोड़ा चलते हैं और हाँफने लगते हैं, थोड़ा सा चलते हैं हाँफने लगते हैं, बैठ जाते हैं, एकदम सर पे गर्मी आ जाती, एकदम पागल सा हो जाता है व्यक्ति। जब बीपी हाई होता है तो पागल सा हो जाता है, और लो होता है तो व्यक्ति बिल्कुल शून्य चला जाता है, शून्यता में चला जाता है, बिल्कुल शांत हो जाता है। अब इसको ठीक कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो, ठीक करने के लिए दो उपचार हैं मेरे पास, एक आयुर्वेदिक और एक घरेलू तंत्र। तंत्र अगर आपने कर लिया तो तंत्र से भी ठीक हो जाएंगे, और आपने आयुर्वेदिक या उपाय कर लिया वो उससे भी आप ठीक हो जाएंगे। दोनों घरेलू हुए हैं, दोनों में से कोई एक कर लेना। सबसे पहले बात करते हैं तंत्र के बारे में। देखो, घरेलू तंत्र आपको क्या करना है, एक ताबीज़ लेना है चांदी का, चांदी का ताबीज़ बनवाना है, खरीद लाओ आप, 20-25 रुपए का आएगा। और कहीं बिल्ली, देसी बिल्ली, गांव वाली बिल्लियां या शहर वाली बिल्लियां पली हुई ना हो, जो, जो, जो पली हुई ना हो, बगैर पली हुई, मतलब ऐसे ही घूमती हैं वो, या उसके थोड़े से बाल मिल जाएं, थोड़े से बाल मिल जाएं, कहीं के भी बाल मिल जाएं थोड़े, बस उन बालों को उस ताबीज़ में भर के लाल या काले धागे में डाल के गले में डाल दो, बस बीपी हाई और लो की समस्या बिल्कुल ख़त्म। एक तो ये उपाय हो गया। बिल्ली के बालों को चांदी के ताबीज़ में भर के, जिसको बीपी लो और हाई की समस्या है, घबराहट होती है, डर लगता है, तो वो इस उपाय को कर सकते हैं और लाभ पा सकते हैं। ठीक है, ये पहले दिन से ही लाभकारी होता है। अब बात करते हैं दूसरे और आखिरी नुस्खे के बारे में। आपको 25 किशमिश के नग लेने, 25 किशमिश मतलब 25 किशमिश लेनी है और 20 आपको 20 दाने आपको चने के लेने हैं। 25 दाने किशमिश के और 20 दाने चने के, दोनों को मिलाकर शाम के टाइम पे एक गिलास में पानी भर के और आप छत पर उनको रख दो, पानी में डाल के एक गिलास में। गिलास अगर मिट्टी का हो तो बहुत अच्छी बात है, कांच का हो तो और, और भी अच्छी बात है। ठीक है, तो सुबह शाम को आपने रख दिया, सुबह उठकर धीरे धीरे चबा चबा कर खा जाएं और पानी पीते जाएं। ये क्रिया लगातार 20 से 25 30 दिन लगातार आप करेंगे तो आपकी बीपी हाई और लो की समस्या बिल्कुल सही हो जाएगी। आपके शरीर में खून बढ़ेगा, आपकी ताकत बढ़ेगी, आपकी सारी समस्याएं जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। आपके पेट से संबंधित, आपके शरीर से संबंधित कुछ भी समस्याएं हैं आपके शरीर में, सारी ठीक हो जाएंगी। आपका बीपी लो, हाई, आपकी घबराहट, बेचैनी सब ख़त्म, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लगातार इस नुस्खे को यूज़ कर लेना। इन दोनों में से कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बनाने का तरीका नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, फ़ोन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। कभी भी फ़ोन करो, पूछ लो, जो भी पूछना वो हुआ करे पूछ लिया करो, डरा मत करो, ठीक है। मैं भी आपकी तरह इंसान हूँ, कोई बहुत बड़ा वो नहीं हूँ, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर चैनल पर नए हैं आप तो।